नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A to Z mobile repairing में। आज आप जानेंगे हॉट एयरगन में आने वाली सभी प्रॉब्लम्स के बारे में। उनके बारे में हम आपको बताएंगे कि कौन सी प्रॉब्लम कैसे आती है और किस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं और कौन सा कंपोनेंट क्या काम करता है और किस कंपोनेंट की क्या टेस्टिंग है और किस कंपोनेंट के ख़राब होने से क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले आपको हम दिखाते हैं यहाँ पे जो पर्टिकुलर हमारा अभी का फॉल्ट है। इस पर मैंने काफ़ी रिसर्च करी हुई है, काफ़ी मेहनत की हुई है और मैं चाहता हूँ कि आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और आपको जो हमने मेहनत की हुई की हुई है उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा हो, लाभ हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारी जो फॉल्ट है ये हमारी हॉट एयर गन इन्वर्टर पे यूज करने की वजह से ख़राब हो गई थी। मोस्टली इन्वर्टर पे यूज करने की वजह से हॉट एयर गन ख़राब हो जाती हैं। प्रॉब्लम क्या आ रही है देखिए, हीट और एयर दोनों चल रही थी अभी। अभी एयर हमारी ऑफ हो चुकी है और हीट चल रही है, तो यानी कि मतलब हमारा हीटर काम कर रहा है, एयर रेगुलेटर नहीं काम कर रहा, एयर का फ़ैन ऑफ हो चुका है और ऑन करने पे फर्स्ट टाइम हमारा एयर चालू भी हुआ था। तो ये प्रॉब्लम हमारी इन्वर्टर पे यूज करने की वजह से आई थी, जिसकी वजह से हमारा एलिमेंट ख़राब हो गया था। एलिमेंट चेंज करने के बाद हमारे जो हॉट एयर गन पे ये प्रॉब्लम आ चुकी है। तो इसे हम कैसे फिक्स करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, ये भी इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। और ये भी बताएंगे इसके अलावा भी जो मोस्टली सभी प्रॉब्लम्स हमारी इस हॉट एयर गन पे आती हैं और वो कहाँ से आती हैं, कैसे आती हैं, किस कंपोनेंट की वजह से आती हैं और कैसे उसे सॉल्व करेंगे, उस कंपोनेंट को जो है कैसे चेक करेंगे और कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारा ख़राब है या सही है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पीसीबी को बाहर निकाल लेते हैं और वन बाय वन आपको बताते हैं कि कौन सा कंपोनेंट क्या है। ये देखिए हमारा एयर का रेगुलेटर के लिए ट्रांजिस्टर है। इसके ख़राब होने पर आपकी रेगुलेट नहीं होगी एयर, या कम ज़्यादा नहीं होगी या बिल्कुल भी काम नहीं करेगी। और ये आपका हीटर का रेगुलेटर का ट्रांजिस्टर है, तो ये आपकी हीट को रेगुलेट करता है और इसके ख़राब होने पर आपका एलिमेंट जल्दी जल्दी ख़राब हो सकता है या फिर रेगुलेट नहीं होगा, यानी हीट कम ज़्यादा नहीं होगी अगर ये शॉर्ट हो जाता है तो, या फिर इसके ख़राब होने पर आपका हीट हो सकता है बिल्कुल भी ना हो, तो ये चीज़ें हो सकती हैं। और यहाँ पे जो आपका हीट हीटिंग में लगा हुआ ट्रांजिस्टर है वो बी टी एक सौ छत्तीस है और इस पर बी टी सोलह, बी टी सत्रह भी लगा होता है। बी टी सोलह और सत्रह की कैपेसिटी ज़्यादा होती है बी टी एक सौ छत्तीस के मुकाबले, मतलब वो हैवी लोड कैरी कर सकता है बी टी एक सौ छत्तीस से, यानी बी टी एक सौ छत्तीस से ज़्यादा लोड कैरी कर सकता है, मतलब उसे लोड, उसका जो लोड सहने की क्षमता है वो ज़्यादा होती है। बाकी आपका जो ख़राब होता है आपका ये रेगुलेटर, ये देखिए दोनों रेगुलेटर ख़राब होता है। तो ये रेगुलेटर भी अगर आपका ख़राब होगा, एक एयर का है एक हीट का है, तो आपकी हीट और एयर जो है कम ज़्यादा नहीं होगी, या फिर आपकी प्रॉपर तरीके से हीट या एयर कम ज़्यादा नहीं होगी, या कहीं पर कम ज़्यादा हो, कम होगी तो कहीं ज़्यादा होगी, या ऑटोमेटिक से कम ज़्यादा होने लगी। कुछ इस तरह से आपकी प्रॉब्लम इन रेगुलेटर की वजह से आएगी। तो अब बारी आती है सबसे पहले ट्रांजिस्टर की, जो हमारा एयर का ट्रांजिस्टर है कुछ इस तरह से दिखता है एयर के सर्किट में, यानी एयर को रेगुलेट करने के लिए जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है उसका जो शेप है कुछ इस तरह से बना होगा, यानी उसका आकार कुछ इस तरह का होगा। और उसे आप कैसे चेक करेंगे मीटर से, मल्टीमीटर की मदद से, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और ये एक नॉर्मल ट्रांजिस्टर होता है दोस्तों, और ये डीसी सप्लाई पे लगा होता है, यानी डीसी करंट में लगा होता है, डीसी वोल्टेज में लगा होता है। और दूसरा जो ट्रांजिस्टर होता है आपका वो एसी वोल्टेज पे डायरेक्ट लगा होता है, एसी करंट में लगा होता है। तो चलिए अब इसे हम चेक कर लेते हैं कि ये हमारा जो एयर का ट्रांजिस्टर है उसे हम कैसे चेक करेंगे। और वन मिनट रुक जाइए, तो पहले हम इसका रेगुलेटर का बता देते हैं यहाँ पे। तो ये रेगुलेटर जो है टेन के का है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ सबमिट है। और अगर इसे हमें चेक करना है ये टेन के का है भी या नहीं है तो कैसे चेक करेंगे, तो हमें अपने मीटर को जो है के की सीरीज पे सेट करना होगा। अगर आपके मीटर पे टेन के है तो ठीक, नहीं तो आप ट्वेंटी पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी के पे जो है सेट किया हुआ मीटर को। और आपको दोनों प्रॉप्स को अपनी मल्टीमीटर की दोनों की इस तरह से कनेक्ट करना है, देखिए। और यहाँ पे टेन पॉइंट कुछ रीडिंग दिखा रहा है, मतलब ये टेन के के ऊपर का रजिस्टर है। और ये सही है कि नहीं सही है, ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, रेगुलेट कर रहा है या नहीं कर रहा, उसे कैसे चेक करेंगे, कुछ इस तरह से देखिए, कुछ इस तरह से दो प्रॉप्स को रखेंगे और अपना वेरिएबल रजिस्टर को हम कम ज़्यादा करके देखेंगे। तो ये हमारा वेरिएबल रजिस्टर है, यानी कि इस रजिस्टर के थ्रू हम अपनी रेजिस्टेंस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, घटा या बढ़ा सकते हैं। देखिए अब इसे दूसरी तरफ से भी चेक कर लेते हैं कि दूसरा सिरा इसका काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। देखिए इस तरह से जब दोनों तरफ से हम चेक करेंगे तो हम कंफर्म हो जाएंगे कि हमारा रजिस्टर सही है या नहीं सही है। अगर इस तरह से आपका करंट कहीं पे छोड़ता है या फिर कहीं पे करंट कम ज़्यादा नहीं हो रही है, रेजिस्टेंस जो है कम ज़्यादा नहीं हो रही या वैल्यू कहीं पे छोड़ देता है आपका मीटर, तो आप समझ सकते हैं आपका रजिस्टर जो है ख़राब हो चुका है। तो दूसरी बारी हमारे जो एयर रजिस्टर को, एयर ट्रांजिस्टर को चेक करने की दोस्तों, तो उसकी टेस्टिंग क्या होती है, ये हमारा एन पी एन ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा होता है जो हमारी इस hot air गन पे लगा हुआ है। देखिए मतलब इसका एक सिरा पॉजिटिव होगा और बाकी दो निगेटिव होंगे। तो कुछ इस तरह से चेक करेंगे, ये देखिए, ये देखिए इस तरफ से सिर्फ और सिर्फ रीडिंग आएगी इस तरह से रेड, ये देखिए। बाकी इसके अलावा किधर भी आप प्रॉप चेंज करेंगे आपको कहीं से भी कोई रीडिंग नहीं आनी चाहिए, बस सिर्फ और सिर्फ इस तरह से ही रीडिंग आनी चाहिए, बाकी किसी भी तरफ से कोई भी रीडिंग नहीं आनी चाहिए। अगर आती है तो आपका ट्रांजिस्टर ख़राब है। समझ गए दोस्तों। ये आपके एयर में लगा हुआ ट्रांजिस्टर है, ये उसकी टेस्टिंग है दोस्तों। और इसका नंबर क्या है वो भी आपको स्क्रीन पे हम शो कर देंगे अभी पिक्चर्स के थ्रू। यहाँ पे जो लगा हुआ है, यहाँ पे और भी ट्रांजिस्टर लगाए जा सकते हैं इसकी जगह पे सब्स्टिट्यूट। उसके लिए आपको डायग्राम वगैरह समझना होगा या फिर आपको सर्किट या ट्रांजिस्टर के बारे में समझना होगा। फिलहाल यहाँ पे अब आती है बी बी टी सीरीज की जो है ट्रांजिस्टर की बारी, तो उनकी टेस्टिंग क्या होती है देखिए। उनकी टेस्टिंग के लिए आपको दोनों प्रॉप्स को मीटर की बजाय रेट पे, रेंज पे सेट करके और दोनों की जो किनारे की कॉर्नर की सेट पिंस हैं उन पे चेक करना है। उन पे आपको दोनों तरफ से रीडिंग मिलेगी। बी टी एक सौ छत्तीस पे छः सौ के आसपास कुछ रीडिंग मिलेगी आपको, और बाकी कहीं भी किसी भी तरफ से किसी भी पिन पे आपकी सप्लाई नहीं मिलनी चाहिए, रीडिंग नहीं मिलनी चाहिए। ये देखिए सिर्फ और सिर्फ इस तरह से रीडिंग मिलेगी। देखिए अब यहाँ पे नहीं मिलेगी और यहाँ पे भी नहीं मिलेगी। अब कॉर्नर पे चेक करेंगे फिर से मिलेगी। देखिए दोनों तरफ से, दोनों में अंतर क्या है, देखिए बी टी सोलह बी टी सत्रह में आपको चार सौ कुछ की रीडिंग मिल रही है और बी टी एक सौ छत्तीस में छः सौ कुछ की रीडिंग मिल रही है। पर कॉर्नर की दोनों पिन से दोनों तरफ से मिलेगी। मीटर को आप चेंज कर सकते हैं दोनों तरफ प्रॉप्स को, दोनों तरफ आपको रीडिंग मिलनी चाहिए, तो आपका ये ट्रांजिस्टर जो है सही है, ओके है। मतलब आप समझ चुके होंगे आपका हीट किसकी वजह से नहीं होगी और हीट नहीं हो रही रेगुलेट, तो उसके लिए आपको क्या क्या चेंज करना है। मोस्टली यही प्रॉब्लम्स आती हैं आपकी हॉट एयर गन पे। और आपका हीटर कभी कभी ख़राब हो जाता है जैसे कि हमारा हुआ है। और इस तरह से जब हीटर आपका ख़राब होता है वहाँ पे आप गलती ना करें, जो हमने गलती यहाँ पे की हुई है, जिसकी वजह से हमने इस सेट पे जो है काफ़ी टाइम दिया। और टाइम देने के बाद हमने हॉट एयर गन का एक एक ट्रांजिस्टर निकाल कर चेक किया, छोटे से बड़ा, और एक हमने एक एक फ़िल्टर, एक एक रजिस्टर, एक एक जीनर डायोड निकाल के चेक किया हुआ है कि हमारा वो सही कर, वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। देखिए फ़िलहाल देखिए हमारा सेम कंडीशन है, एयर वर्क नहीं कर रहा, हीटर वर्क कर रहा है अभी भी। ये देखिए हीटर पूरी तरह से रेड हो गया है। अब देखिए बंद किया हमने हीटर को, बंद हो गया। तो अब इसमें जो हमारी प्रॉब्लम आई हुई है वो कहाँ से आई हुई, क्यों आई हुई, क्या रीज़न है उसका। और हीटर के बारे में आपसे कहना चाहूँगा, हीटर जो आप यूज करें वो अच्छी क्वालिटी का यूज़ करें। दो से ढाई सौ रुपये का अच्छा हीटर आपको मिलेगा यहाँ पे, आप उसका इस्तेमाल करें। और जो आपका चालीस से पचास रुपये साठ रुपये का हीटर आता है वो अच्छे से वर्क नहीं करता, जल्दी से ख़राब हो जाता है, तो आप उस पर पैसे वेस्ट ना करें। और आपकी गन भी जो है, हॉट एयर गन भी जो है अच्छे से वर्क नहीं करती। और ये आपका देखिए यहाँ पे आपका ऑटो कट का, यानी ऑटो कट का सेंसर का जो सेंसर है ये, यानी इसे जब भी आप हॉट एयर गन के हैंडल पे रखते हैं, इसी की वजह से आपका जो है हीटर ऑफ हो जाता है और एयर थोड़ी देर बाद ऑफ होती है, यानी कि ऑटो कट के लिए आपका सेंसर है। और इसके अलावा आपकी इस गन में जो है, हॉट एयर गन पे जो है पांच वायर होती हैं, पांच में से आपकी चार वायर जो है हीटर पे जाती हैं, यानी कि हीटर एलिमेंट पे जाती हैं। उसमें से देखिए एक रेड है, देखिए एक, एक ये ब्लू है। और यहाँ पे जो मैंने गलती की, ये देखिए यहाँ पे हमने रेड जो है ब्लैक वायर पे लगा रखी है और ये ब्लू येलो वायर यानी पीली वायर वो आपका सेंसर का है। और ये देखिए रेड वायर हमारा हीटर का थर्मल का है, थर्मल का पॉजिटिव है, यानी कि थर्मल रजिस्टर पे जो हमारी वैल्यू आनी थी रेड पे, वो हमने ब्लू पे दे दी, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई हमारे सामने। अभी इस वायर को हम फिर से चेंज करेंगे, रेड पे रेड को और ब्लैक को ब्लैक पे, यानी कि ब्लू को ब्लैक पे करेंगे। और जो हमारी प्रॉब्लम अभी आ रही थी, एयर हमारी ऑफ हो जा रही थी, वो सेंसर की वजह से, क्योंकि यहाँ पे हमारी तीन वायर थी, एक हमारे ऑटो सेंसर के लिए थी और दो हमारी थी रजिस्टर के लिए। इसमें से एक कॉमन थी, जो कॉमन थी वो हमने गलत जगह लगा दी, जिसकी वजह से कॉमन गलत जगह लगने की वजह से हमारा जो सेंसर है प्रॉपर काम नहीं कर रहा था, हीटर का जो सेंसर है अच्छे से काम नहीं कर रहा था, उसकी समझ में नहीं आ रहा था कब क्या करना है कब क्या नहीं करना है, तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही थी। देखिए और इसको भी चेक करते हैं रजिस्टर को, थर्मल रजिस्टर को क्या होता है। देखिए थर्मल रजिस्टर एक रजिस्टर होता है और दो ओम का रजिस्टर है ये देखिए। और रजिस्टर को आप भी जानते हैं प्लस माइनस नहीं होता, पर यहाँ पे कॉमन वायर होने की वजह से जो हमारी कॉमन वायर होती है, तीन वायर हैं जो कि एक सेंसर पे जा रही है और दो थर्मल में है, इन कॉमन वायर की वजह से हमारा जो हीटर है प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था।
जिसकी वजह से दिक्कत हो रही थी और जो रेगुलेट नहीं हो पा रहा था अच्छे से हमारा सारा कुछ। तो यहाँ पे आपको वायर को गलत जगह नहीं लगाना है, गलत जगह आप अगर लगाते हैं तो आपको प्रॉब्लम होगी और इसी तरह की प्रॉब्लम का जो है सामना करना होगा। तो मैंने वायर को चेंज कर लिया और एक आपकी अर्थ की तार होगी, उसका कोई मतलब नहीं है दोस्तों, बाकी अगर आप चाहें तो लगा भी सकते हैं उसको। और उसका मतलब तब बनता है जब आपका जो हॉट एयर गन है हल्का फुल्का करंट मार रहा हो आपको या हल्के फुल्के झटके देती हो, तो आप उसका जो है ग्राउंड अगर आपके घर पे जो है या कनेक्शन में वायरिंग में अर्थ का कनेक्शन है तो उसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने जैसे ही वायर को चेंज किया, ये हमारा हीट भी सही हो गया, रेगुलेटर भी एयर का काम करने लगा और हीट हमारी अभी ऑफ है, हमने ऑफ कर रखी है, एयर हमारी अच्छे से काम कर रही थी। देखिए अब हमने हीट को भी कम ज़्यादा किया, हीट भी हमारी ये देखिए कम ज़्यादा हो रही है। तो हमारी जो प्रॉब्लम थी दोस्तों ये सॉल्व हो चुकी है। और हमने देखिए यहाँ पे हमने अपने सेंसर जो है हैंडल का सेंसर के लिए होता है उसका जो अभी कनेक्शन नहीं किया हुआ है, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाह रहा था उसके बिना भी आपकी हीट जो है या एयर जो है अच्छे से काम करेगी, रेगुलेट होती रहेगी। सिर्फ और सिर्फ आपको वायर्स के कनेक्शन जो है अच्छे से करने हैं, सिर्फ और सिर्फ पाँच कनेक्शन आपको समझने हैं वहाँ पे। दो आपके मेन हीटर के होते हैं और दो थर्मल के होते हैं और एक आपका सेंसर का होता है, जो पीले कलर का होता है वो सेंसर होता है, और रेड और ब्लैक एक होता है वो आपका रजिस्टर का होता है, थर्मल रजिस्टर का। और बाकी दो वायर्स आपको वहाँ पे डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं जो कि आपके हीटर के होते हैं। बस सिंपल सा तरीका है दोस्तों। ये गलती आप अगर नहीं करते हैं और बाकी जो भी मैंने इसके पहले बताया हुआ जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं आपके हॉट एयर गन पे, वो सभी आपके उन सभी कंपोनेंट्स को चेंज करने की वजह से ही सॉल्व हो जाएंगे। और ऐसा और कोई, कोई भी प्रॉब्लम आपकी इस हॉट एयर गन पे नहीं आता। मोस्टली जो गन्स ख़राब होती हैं, हॉट एयर गन्स ख़राब होती हैं, वो इन्वर्टर पे लगातार कंटिन्यूस यूज करने की वजह से ख़राब होती हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी हॉट एयर गन कुछ आप लोग चलाते होंगे हॉट एयर गन को इन्वर्टर पे, तो आपकी इन्वर्टर जो है जल्दी जो बैटरी डाउन हो जाती है इन्वर्टर की और आप ज़्यादा काम नहीं कर पाते। तो आप अगर चाहते हैं कि हॉट एयर गन में क्या इम्प्लीमेंट करें, क्या चेंजेस करें जिसकी वजह से आपकी गन जो है इन्वर्टर पे भी अच्छी से चलती रहे और आपका बैकअप जो है इन्वर्टर की बैटरी का ज़्यादा मिले, आप पूरे दिन गन को यूज कर सकें अपने हॉट एयर गन पे, सॉरी दोस्तों इन्वर्टर पे, तो हॉट एयर गन को, तो उसके लिए भी आप चाहें तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं और मैं आपको वीडियो बना के दूंगा, ताकि जो है कि आप अपनी हॉट एयर गन को जो है इन्वर्टर पे भी अच्छे से पूरे दिन यूज कर सकें और आपकी जो हॉट एयर गन है अच्छे से चल सके, वर्क कर सके और लोड कर ले सके। जो भी है उस पर भी मैं आपको वीडियो बना दूंगा, क्योंकि आज की जो डेट में गन्स आ रही हैं वो इन्वर्टर पे अच्छे से वर्क नहीं करती या बहुत ज़्यादा हीट होने लगती हैं और प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती और लोड भी बहुत ज़्यादा लेती हैं। बैटरी हमारी इन्वर्टर की जल्दी जो है लो हो जाती है और हम ज़्यादा काम नहीं कर पाते। और कुछ एरिया अभी भी ऐसे हैं जहाँ पे लाइट जो है प्रॉपर तरीके से नहीं आती और मजबूरी होती है उन लोगों की जो इन्वर्टर पे हॉट एयर गन को चलाते हैं और काम कर, करते हैं। तो आप लोग अगर बोलेंगे तो मैं जो है उस टॉपिक पर भी जो वीडियो बना दूंगा कि आप किस तरह से अपनी हॉट एयर गन में जो है चेंजेस करेंगे और जिसकी वजह से आपकी जो हॉट एयर गन है इन्वर्टर पे भी अच्छे से वर्क करे और ख़राब भी ना हो एलिमेंट आपकी गन का, और जो है आपका जो बैटरी बैकअप है वो भी इंक्रीज हो जाए इन्वर्टर की बैटरी का। तो उसे कैसे आप करेंगे वो भी आप हमें कमेंट में बताएं। अगर आप लोग उस पर वीडियो चाहते हैं और तो मैं ज़रूर बना के दूंगा आपको कि किस तरह आपको चेंजेस करने हैं अपनी हॉट एयर गन पे। तो ये देखिए दोस्तों, अभी हमारा ये एयर है, एयर का फ्लो देखिए कम ज़्यादा हो रहा है, आपको लाइट हल्की सी स्लो होती होगी और जब भी मैं अप करता हूँ देखिए अप होती दिख रही है। तो मतलब हमारा एयर काम करने लगा है। देखिए हीटर भी चेक करते हैं, देखिए हीटर भी हमारा वर्क कर रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे टिक कर दें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें और आप उन वीडियोज़ से भी कुछ ना कुछ सीख सकें और आपकी जो है मदद हो सके और आपको भी जानकारी मिल सके। देखिए तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लास्ट तक और पूरा देखने के लिए।